तो चलिए फ्रेंड्स कुछ नया सीख लेते हैं। भाई साहब आपको थंबनेल banner जो भी है बनाना सिखा रहे हैं, तो आज फ्रेंड्स मैं आपको banner बनाना सिखा रही हूँ। तो किस तरीके से बनाना है, सबसे पहले पिक्सालेब के अंदर चलेंगे और इसको कर देंगे हम रोटेट इस तरीके से, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही आपको करना है। थ्री वाले साइज पे जाना है आपको। साइज पे जाने के बाद आपको देखो इमेज साइज पे आना है। इमेज साइज पे आने के बाद यूट्यूब थंबनेल आपको ले लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। और ये जो है इसको आपको कर देना है इस तरीके से डिलीट। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जो थर्ड वाले के अंदर आना है, कलर पे आना है और फर्स्ट वाले पे आना है, प्लस वाले आइकन पे जाना है। आपको इस तरीके से नीचे आना है और इसको कर देना डार्क एकदम ब्लू। और इस तरीके से करने के बाद फिर से प्लस वाले आइकन पे जाना, गैलरी पे जाना है और आपको ये वाले पिक ले आना है। इस तरीके से लाने के बाद आपको कुछ नहीं करना, आपको थोड़ा सा इस वाले में आना है, रिलेटिव साइज़ के अंदर आना है। इस तरीके से इसको कर देना पूरा। और अब आपको जैसे आ, मतलब जितना बैकग्राउंड है आ, सेट करना है उसके अकॉर्डिंग इसको थोड़ा सा ऊपर ले लेंगे और बाकी को नीचे ले लेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, इसकी ओपेसिटी जो है इसको कर देना आपको एट या टेन परसेंट, ठीक है। ऐसा होने के बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आपको फिर से प्लस वाले आइकन पे जाना, मीडिया पे जाना है और ये आपको मिल जाएगी। यही है जिस पे आपका banner बनेगा। तो इसको कुछ नहीं करना है, आपको रिलेटिव साइज़ के अंदर आना है और इसको इस तरीके से कर देना और थोड़ा सा इसको ऊपर कर देना सेट। इस तरीके से करने के बाद हमारा जो ऊपर बैकग्राउंड है उसको देखेंगे, उसको चेंज करना है। तो इस तरीके से इस वाले को टेम्पलेट को टच करेंगे, बैकग्राउंड पे जाएंगे और बैकग्राउंड को इस तरीके से ओपन कर देंगे और इन दोनों को इस तरीके से सेट कर देंगे। ये जो रेड लाइनें हैं इन दोनों को एकदम मतलब इक्वल करना, ताकि ये बीच में जो भी चीज़ें रहे वो इक्वल आ जाए, ठीक है फ्रेंड्स। ये दोनों जो लाइनें हैं इनको इक्वल कर देना बस आप, और कुछ भी मत करना। इन दोनों की साइज़ आपने इक्वल कर दी, फिर अपना banner जो है इक्वल हो जाएगा।
ठीक है फ्रेंड्स। और अब इनको कर देना है लेयर में जाके लॉक, इसको कर दो, इसको कर दो, ठीक है। ऐसा करने के बाद आपको फिर से इस पे जाना है और गैलरी पे जाना है। आपको इस तरीके से ये साइज मिल जाएगी, मतलब डिजाइनें मिल जाएगी। आपको बस आना है यहाँ पे, धीरे से इसको जमाना है। जमाने में आपको आपके हाथ पे डिपेंड करता है कि आपने कितना काम पिक्सेलैब पे किया, उसी के अकॉर्डिंग फ्रेंड्स ये जम जाता है आपसे। मतलब काफ़ी टाइम से काम कर रहे हो तो आपसे फटाफट जम जाएगा, और अभी नए नए हो तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो डरिए मत, धीरे धीरे काम करते रहिए, सब सीख जाते हैं। अब इसको कर देना आपको फिर से जाके लॉक इस तरीके से, ताकि ये हिले नहीं। आपको फिर से प्लस वाले आइकन पे जाना है, मीडिया पे जाना है और यहाँ पे इस तरीके से ये मिल जाएगी आपको। इसको लेके आना है इस तरीके से, इस तरीके से इसको कर देना है सेट आपकी फ़ोटो के अकॉर्डिंग। इसको भी सेट कर दीजिएगा। सेट करने के बाद अब आपको क्या करना है, फिर से एक बार मीडिया पे जाना है, गैलरी पे जाना है और ये लाइनिंग वाली आपको मिल जाएगी। इसका थोड़ा सा रोटेशन आपको कर लेना है चेंज, ठीक है फ्रेंड्स। रोटेशन आप चेंज कर लोगे तो यहाँ पे आपको इस तरीके से आना, इस तरीके से इसको जमा देना, पतली मोटी जैसी भी आप इसको रखना चाहते हो तो इसको कर देना आप। इस तरीके से हो गया। और इसको भी आपको कर देना लॉक। फिर जो जो चीज़ चाहिए कि आपको उनको खोलते जाना है और उनको सही से करते जाना है। देखो जमाते करने में थोड़ा सा टाइम तो लगेगा फ्रेंड्स। आप ऐसे सोच रहे हो ये फटाफट जैसे बना रहे हैं वैसे ही बन जाएगी, ऐसा नहीं है। इनको जितना आप बढ़िया से क्वालिटी में सजाएंगे, टाइम देंगे, उतनी ही ये आपके बढ़िया बन जाएगी। अब आपको क्या करना है, प्लस वाले आइकन पे जाना है, मीडिया पे जाना है, फिर से आपको ये वाले आपको पी एन जी ले लेनी है और लाने के बाद इन रिलेटिव साइज़ पे जाना है और इनका साइज़ कर देना है एकदम छोटा। आपको छोटा करने के बाद आपको इसके बैकग्राउंड पे जाना है और बैकग्राउंड का कलर कर देना आपको वाइट, और लाके आपको यहाँ इस तरीके से और छोटा करना है तो कर दीजिएगा, यहाँ रख दीजिएगा। रखने के बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, फिर से आपको मीडिया पे जाना है और प्लस वाले आइकन पे जाना है, एडिट पे जाना है और पेंसिल वाला आइकन लेना आपको, और यहाँ पे आपको जो लिखना है ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से लिख लेंगे आपको, और आपके फ़ॉन्ट का कलर जो भी आप यहाँ पे देना चाहते हो वो आप यहाँ पे दे देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, देने के बाद अब आपको अपनी फ़ोटो लेके आनी है, जो मैं लिख के आती हूँ। इस तरीके से पिक, मतलब आप अपनी पिक बना लेंगे। आ, बनाने के बाद आपको इस तरीके से इस पे कर देना सेट, और इसका कलर आप पीछे से देना चाहते हो तो दे दीजिएगा। और इस तरीके से आप अपनी फ़ोटोज़ मतलब लगा लेंगे। और लगाने के बाद देखो पीछे वाले उसको भी कलर देना चाहते हो तो आपको क्या करना है, उसको थोड़ा सा ओपन करना है। इसको इस इनको तो कर देना लॉक, और इसे भी कर देना लॉक। और जो पीछे गोल वाला है, जैसे ये वाला है, इसको ओपन करना है। और <clears throat> open करके इसके अंदर आपको पीछे बैकग्राउंड के अंदर आ जाना है। इसको एक बार ऐसे टच करना है और टच करने के बाद बैकग्राउंड में आना है। बैकग्राउंड का कलर आप जैसा भी देना चाहते हो, येलो या शेडेड ग्रीन जैसा भी देना चाहते हो इसको दे सकते हो। इसके बाद आपको इस पिक को इस तरीके से खोलना है और अब इसको कर देना है लॉक। ठीक है फ्रेंड्स, और पिक को भी आपको इसमें आपको थोड़ा सा स्ट्रोक देना है, तो स्ट्रोक ऑन कर लेना है, सिर्फ ऑन ही करना है। और इसके बाद इसमें थोड़ी सी देनी है आपको शैडो, तो ये शैडो आपको मिल जाएगी। इस तरीके से आना है, शैडो को ऑन करना है। और ऑन करने के बाद जो कलर आप शैडो में देना चाहते हो वो कलर आप सेट कर लीजिएगा, किधर से कितना देना चाहते हो ये भी आप देख लीजिएगा। तो मैं थोड़ा पीछे की तरफ ही थोड़ा हल्का सा देना चाहती हूँ, ये देख लीजिएगा। और इधर तो नहीं देना चाहना है, ठीक है। इसके बाद इसको भी बंद कर दीजिएगा। अब ये, ये ऐसा करने के बाद अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, डॉट बनानी है थोड़ी सी। आप बना भी सकते हो, डायरेक्ट लेके भी आ सकते हो, तो कुछ नहीं, आपको प्लस वाले आइकन पे जाना है, टेक्स्ट पे जाना है। और जाने के बाद आपको ये जो पेंसिल वाला आइकन है इस तरीके से आपको लेना है। लेने के बाद आपको क्या करना है, इस तरीके से आपको थोड़ी सी डॉट लगा लेनी है, ऐसे समझिए। ठीक है फ्रेंड्स, समझने के बाद इस तरीके से आपको इस तरीके से रख लेना है। इसी का डुप्लीकेट कर लेना है, उसे भी इसी के पास में रख लेना है। फिर से आपको एक बार और इसका डुप्लीकेट बना लेना है, इसी के पास रख लेना है। और इन तीनों को आपस में एकदम इक्वल बढ़िया से रखना है।
रखने के बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इस पे जाना, ए सॉरी लेयर पे आना है। इस तरीके से पहले इनको इक्वल कर लेंगे आपस में। करने के बाद आपको क्या करना है, इन तीनों को आपको इस तरीके से थोड़ा सा इस तरीके से आएंगे, इन तीनों को कर देना आपको मर्ज। तो ये मर्ज हो जाएंगे तीनों इस तरीके से। मर्ज होने के बाद इनका कलर जो है आप चेंज कर सकते हो। तो यहाँ तो मैं दे देती हूँ, इधर तो मैं वाइट ही दूँगी थोड़ा सा। और देने के बाद आपको क्या करना है, फिर से इसको इस तरीके से करना है। और करने के बाद आपको यहाँ अपना नाम लिखना है। तो सबसे पहले आपका अपने नाम लिख लीजिएगा टेक्स्ट में जाके। सबसे पहले पेंसिल पे आएंगे और जो भी आपके यूट्यूब का नाम है वो लिख लेंगे। तो मेरे यूट्यूब का नाम ये है, मैं लिख लेती हूँ। लिख लेने के बाद इधर आएंगे, यहाँ पे आने के बाद आपको इस तरीके से आपका नाम रख लेना है। रख लेने के बाद आपको क्या करना है, फ़ॉन्ट आप जो भी लेना चाहते हो, तो अभी मैं थोड़ा सा फ़ॉन्ट ये ले लेती हूँ। लेने के बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इस तरीके से इसको सेट कर देना है। आ, और करने के बाद आपको देखो इधर आप चाहते हो तो यूट्यूब का लोगो भी लगा सकते हो, और नहीं चाहते हो तो सेम टू सेम ऐसे के ऐसे डिज़ाइन दे सकते हो जैसे स्टार्टिंग के अंदर दी है आपने। तो आपको क्या करना है, फिर से मीडिया पे जाना है और फिर से मीडिया पे जाने के बाद देखो प्लस वाले आइकन पे जाना है, गैलरी पे जाना है और इस वाले को इस तरीके से लेना है और इसकी पोजीशन जो है वो भी आपको चेंज करनी है, उस साइड में लगाना है आपको इसको। तो इस तरीके से इसको पास में, थोड़ा सा पास में कर लेंगे इस तरीके से, और ऐसे ले आएंगे इसको इस तरीके से भी सेट कर देंगे। सेट नहीं हो तो जो banner है इसको आप पीछे ले जाएंगे इस तरीके से, फटाफट सेट हो जाए। और इसके बाद आपको क्या करना है, ये वाला जो है इसे ये भी फिर से एक बार ले आएंगे और इस वाले की भी पोजीशन आपको चेंज कर देनी है। तो आप जैसा चेंज करने चाहते हो वैसा ही चेंज कर दीजिएगा। तो ठीक है, मैं इधर से इसको इस तरीके से लगा लेती हूँ। और तो अब फ्रेंड्स हमारा जो ये है इस तरीके से जम गया है और आप भी इस तरीके से बना लीजिएगा। और ये जब थोड़े उन्नीस बीस ऐसे लगे आपको कि ये थोड़े सही नहीं बैठ रहे हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, इस तरीके से लेयर पे आना है और आने के बाद ये जो है इसको सबसे ऊपर ले आएंगे। इस तरीके से आप सबसे ऊपर ले आएंगे तो ये सब नीचे रह जाएंगे इसकी। ठीक है फ्रेंड्स, और इसमें कोई भी वो होगी गड़बड़ वो अंदर ही चली जाएगी और आपको दिखाई नहीं देगी। ठीक है फ्रेंड्स, थोड़ा सा इनको जमाने में देखो फ्रेंड्स टाइम लगता ही है, तो इस तरीके से आप कर लेंगे। ठीक है, thank.